कि दोस्तों आज पढ़ने जाले हैं कैपेशिटर ट्रांडूसर के बारें पढ़ेंगे आपको स्लाइड में दिख रहा होगा दिकेपेशिटर ट्रांडूसर इस यूज़ पॉर मीजरिंग दिस्प्रेश्मेंट प्रेशर और फिजिकल कॉंटिटी एट इस पैसे ट्रांडू कैपेशिटर ट्रांडूसर जो होता है उसके द्वारा हम कोई भी इस प्लेश्मेंट को मीजर करना या प्रेशर या कुछ ही अलब फिजीकल क्वांटिकी जो इसको मीजर करने के लिए श्को में निएकित इसके में काम होता है अगर हम कोई भी एक्ष्टनल पावर के द्व को इसके द्वारा हम इसमें द्वार इंक्रीज और इसके द्वारा हम इसमें बोल टेज को माप सब्सक्राइब तक देख रहा होगा एक हमर पास थेक्ट प्लेट है एक सेकंट करते हैं जो हम इस साइट अगर इस साइट करते हैं कि इसमें हमाले पास तानीर का परेंगे आ ऊख उँ इसको निकालने का मेन आपको पर यह थार्मूला होता है यहां पर C होता है इसको चोल्डेकर आपको यह दिया हुआ है जहां पर इसके यह होता है यह होता है टोटल इंदिया पर इसका एरिया होता है सब्सक्राइब कर दिश्टेंस होता है इस पे हम अगर सब्सक्राइब करना है तो अगर हमारे पाइए सब्सक्राइब कर दिश्टेंस को बढ़ा सकते हैं अगर हमारे पास अगर सकते हैं अगर सकते हैं अगर हम माटेसल अगर में हाइए इलेप्टिक कर दिश्टेंस को बढ़ा से अब इसमें को भरकी परिंश्टेंस को बारे बताया गया है इसमें को बताता है जैसा कि इसमें वर्क में बिखाएंगे इसमें प्लेट करते हैं इसमें आपको प्लेट का पॉइंट दिया हुआ है इंपूट बोल्टेज दोनों बोल्टेज का डिफ्रेंश निखालना ही चाहिए इसमें भी यही काम हो रहा है एक हमारे पास यह प्लेट दूसरी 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 करते हैं वैसी इसमें बोल्टेज आपको रिजल्ट आना शुरू करते हैं एक क्यापस्ट दूसर कहलाता है क्यापस्ट ट्रांस्डूसर की सेंस्टिविटी काफी हाई होती है लिए क्यापस्ट ट्रांस्डूसर इस यूजफुल और इसमाल सिस्टम करते हैं इसकी जो फ्रेक्वेंसी काफी अच्छी होती है इसको 대박 इस ओख लेकि समाल पावर तो ईसका उपर्कार नेके छोटा डिल्ट पावर भीज्याचज़ पती है लीटिक अथैक माटको से लिप्टम को सबिका काफी कम होतması है है इसका आटवटैजी जो होते हैं the sensitivity of capacitor transducer is high the capacitor transducer is useful for small system it has good frequency response it requires small power to operate the loading effect is less due to high input impedance disadvantages आपको दिया हुए है there are some disadvantages of capacitor transducer which are given below first है the capacitor transducers are temperature sensitivity it gives non-linear behavior the output impedance depends upon the frequency used the capacitance may get changed by dust particle moisture which procedure error होता है non-linear behavior टाइक देता है इसका output impedance होता है इसका अगर अगर देस्ट पार्टिकल जा मोश्यराइजर है तो इसमें एरर रिजल्ट आ सकता है इसके the capacitor transducers are temperature sensitive it gives non-linear behavior the output impedance depends upon the frequency used the capacitance may get changed by dust particle and moisture which produced error applications of capacitor transducers the application there are some important applications capacitor transducers which are given below first the capacitor transducers are used to measure humidity in gases gases में हम लोग इसकी humidity को measure कर सकते है क्यापिस्ट ट्राइजर के द्वारा it is used to measure volume liquid level density इसके द्वारा हम volume liquid level density को measure कर सकते हैं it is used for measurement of linear and angular displacement इसका स्कार्ट इसके इसके माल हम linear measurement और angular displacement को इसके बुद्वाल इसके द्वाला हम देए reflection capacitor transducers की होती है इस capacity transducers are used to measure humidity in the second time it is used to measure volume liquid level density इसके द्वाल में देए that is boost for measurement of linear and angular displacement यह जो हमने पढ़ा होगा है यह होगा हमारा capacitor transducers झाल